चलिए पार्थण की रफ चलते हैं सी ए एक्ट दो जार गुंदिस अपर ऐसे था पार्थण की द्रह हम को कर रहें क्या कहता है पार्थण देखिए आप पहले लाइन देखिए इसकी नागिता दीदियम दो चार गुंदिस एक संश्वदीत और विस्तारीत रूप है Citizen Amendment Act 2019 जो इस एक्ट का नाम है Citizen Amendment Act 2019 जो इस एक्ट का नाम है Citizen Amendment Act जो इस अंश्वदीत वाथा 2019 is an amended and extended form is an amended and आयगाई आर्टिकल and amended and extended विस्तारीत रूप है उस 2015 वाले का extended form पहली लाइन Citizen Amendment Act 2019 is an amended and extended form of law कानून का एक विस्तारीत रूप है उस लोगा उस एक्ट का जो दो जार स्वरी उन्नी सुपच्वद में बना था फिर ये अधिरियम एक समझोती की परचाई में कारिय करता this is very important life ये अधिरियम एक समझोती की परचाई में है this act works under shadow of a pact this act ये काम करता this act works under shadow of a pact जो उससे में हुआ था shadow of a pact ये अधिरियम एक कानूर की परचाई में काम करता है which had been which had been done जो हुआ था which had been ये भी mention ना ज़रूरी है which had been done जो हुआ था कम हुआ था कहा हुआ था गजर शोगदे ने had been done between India and Pakistan in 1950 उसी के बाद बो बना था partition के बाद की कानी है between India and Pakistan India and Pakistan इसका इंपोर्टेट पॉइंट यहां पर हुआ क्या था अकोरिंग टू दिस पैक्ट इस पैक्ट के अनुसार यहीं स्की इंपोर्टेट खासबात ही नहीं जाएं था इसका इंपॉर्टेट के अनुसार प्रतारित किया दी जाएगा इन एनी कंट्छी, किसी भी देश में, इन एनी कंट्छी, यह दि आपके दिमाग में अत्याचाहरा जाए तो यहां पर अप्रेस कर सकते हैं, आप अत्याचाहरा जाए तो अप्रेस और यात्ना जाए तो टॉर्चर्ड, लवानजे शुने नॉन ए वापस हम पीछे जो किया गया था हुआ था बिट्विन इडिया और पाकिस्तान इन नाइटिन फिप्टी दा इर इस इंपोर्टेंट तो यहीं से आपर गाने जा रही है अकोर्डिन दू दिस पैक दा माधरे शुनन भी टॉचर्ड इट एडी कंट खी करने के लिए किसी देश में आ जा सकता यह सिंटेंज का वह था एंडी रिफ्यूजी कैन प्लाइ यह जैसे अभी का पूर फैंबली है इंडिया में उनका मताने वहां पर जा सकता है बना कोई नहीं करेगा कि हिसावा प्लीज एंडी रैफ्यूजी इस पैक्ट का जो इंपोर यह बड़ ही जह कि हैं प्लाइगा अजा सकता है आयगा और जाएगा कोई बनादी कर आप इन्य निफ्यूजी कैन प्लाइ कोई भी wierफ्यूजी आ और जा सकता है काए को इस प्रॉपर्टी长 करने के लिए उसका जो भी है तुडिस पोज कर इस प्क के खास वां थे तो डिस पोज है अरिक पुरपार्टी इसwww स कापोर परीवार निया कंट्री किसी भी देश में आ और जा सकते हैं वो आ है तो डिस्पोज हिस प्रॉपर्टी या दियर प्रॉपर्टी एनी लिया है तो हिसी लेगी दियर की रिक्वाइर्मेंट नहीं है आगे यदि किसी देश किसी का जबरती धर्म परिवर्टन किया गया था उसको मानने तर नहीं है इसमी किसाब उसको रिकर्गेरिशन दी जाएगी इस पैक्ट के अंतरगर्ट इफ एनी वान्स रिलीजान है जो जो भी है हैड़ बी चेजड यो एधि किसी का धर्म परिवर्टन किया गया था इस काड़ी में हैड़ बी चेजड हुआ था या किया गया था ठीक है हैड़ बी चेजड तो क्या होगा forcefully forcefully होगा अपने इच्छा से परेगा तो मतलब अलग है forcefully यहां तो संभावना नहीं है लेकिन पाकिसान में तो है forcefully फिर क्या होगा forcefully it cannot be given recognition उसको मानिता नहीं दी जाएगी passive में हैं आप it cannot be recognize भी कर सकते हैं और given recognition भी कर सकते हैं given recognition recognition उसे recognition ही मिलेगी recognition का बनलब पहचान उसको मानिता भारत ने तहे दिल से इस सब्जोते का सब्मान किया है जाहिर सी बात है वो तो रही करता है वो तो जिसे कहते हैं की उल्टा ही चलता है idea has as में आगे चल रहा है idea has esteemed idea has esteemed this pact idea has esteemed this pact from bottom of its art impact के बारे में हमने it is an amended and extended form of law this act works under shadow of a pact which had been done between India and Pakistan in 1950 according to this pact the minority shouldn't be tortured according to this pact the minority should not be tortured in any country any refugee can apply to some point any refugee can apply in any any country to dispose this property आ और जा सकता है कोई नी रोकेगा if anyone's religion had been changed forcefully यदि मान्यता धर्म change हुआ है forcefully तो उसकी मान्यता नहीं दी जा सकती तीन पॉइंट काम करने यहां पर वो अपनी refugee भी प्लाई कर सकता है आ और जा सकता है मान्येटिस को यहां पर चली किया जाएगा refugee आ और जा सकता है और तीसरा यदि धर्म यहां पर change हुआ है renegade हुआ है धर्म का change हुआ है किसी भी वे में तो उसको यहां पर इस pact के अंतरगर समझोता नहीं मिलेगी इस pact का जो पाइवटल है जो अक्षए जो धुरी है वो है यह pact इस pact के मिना CAA अस्तित्यु में आना मुश्किल था according law और legal ground पर बात कर रहे हैं हम इस अधिदियम के अनुसार कोई वेक्ति पड़ोसी मुलकों से भारत में 2.14 तक आ गया है तो पहला situation देने की आपकी वो तरीका according to this कोई भी according to this act according to this act पहला मान जिता जो देगा उसका बेश देखी आप इसको आपको याद भी रखना है if any person has entered आ गया है any person कैसे भी आया हूँ किसी भी में आया हूँ has पहला point has entered entered इंडिया इंडू नहीं आएगा entered इंडिया यदि कोई भी इंसान इंडिया में दो अजाद चोदा तक आ गया है till 2014 enter इंडिया till till का मतलब तक till 2014 पहला point according to this CAA till 2014 from देबरहूर कंट्रीज ऐसा दी अमेरिका से आ गया हूँ from या आसपास वाले देश अपना देपाल हो गया जो भी अमने आसपास है बागला देश हो गया नेवरूर ये इसकी पहली करना है वरूर कंट्रीज ये रिया आसपास के देशों से दो जाद चोदा तक कोई भी नागरिक आ गया then he cannot be assumed as refugee तो उसे refugee नहीं समझा जाएगा पहला point then उसे refugee नहीं समझा जा सकता he cannot be assumed पैसी में है आप assumed as refugee उसे आप refugee का दरजा नहीं देगे assumed as refugee यादि दो जाद चोदा तक है उसके बाद आया है तो refugee की कारी चले रही है इस अब आगला देश refugee है दो जाद चोदा गया देवरूरूर कंट्रीज से कोई भी परसन यहाँ पर आ गया है तो उससे refugee नहीं माना जाएगा उसे शर्णार्थी का दरजा नहीं होगा उसके बाद आया तो कारी कोछोर कहती है फिर उसको शर्णार्थी वे विक्ति दागिता प्राप्त करने का अधिकारी है वही परसन जो यहाँ पर आ है वो डिजर्व करता है वो डिजर्व करता है का पूर्ण अधिकारी है कौन परसन जो दो हजार चोदा तक इंडिया में आ गया है और उसी देशों से कही और से नहीं इस से दिजर्व कोई वेक्ति एक से च्छे वर्ष तक भारत में रह रह रहा हो दूसरा पॉइंट पॉइंट तो बबबताने बड़े क्योंगे एक्ट हमारा यही है थूरी यही है आप को एपॉइंट सियाद भी रखने पड़ेगे अकॉर्डिग टो दिस एक्ट दूसरा कौन सा परसन आएगा वो देखिए आप अकॉर्डि टो दिस एक्ट कोई भी परसन any person has been living in any person अब दूसरा point आ गया any person पहला point उदर है any person has been living in has been living in India भारत में रह रहा है from one to six years from one to six years कोई भी कंट्री कोई भी दे कोई भी पर सदी एक से लेके छह साल तक रह रह रहा है याँ पर और one year to six year या फ्रॉम या तो six year तो क्या होगा दा ड्वैलर ऑफ थी कंट्री निवरूट कंट्री कर देना पास्वाले ऐसे लोग जो यहां पर छह साल से रह लेकिन वो है यहां कि कि अपने अडोस परोसे वो लोगों को ड्वैलर का मतलब रहने वाला ता ड्वैलर ऑफ यह रोसी परोसी उनकी कार्णी है और वार नहीं है और कोई नहीं यह जए इज्राइंसे नहीं आएका वो नीं चले गए आपर पर डेबर हूड कट्री जो आडोसी परोसी हमारे बेवन रहने वालों को राग रिकता दी जा सकती है कैन वी गीवान ज़रूरी थिह Confederate लेकिन वो कंडिशनल काम बरेगा सिठी जान शेप अरोस परोस के देश वो भी तीन वहां से कोई आदमी आता है छेजाल से इंडिया में रह रह रहा है तो दैट परसन कें भी गिवन सिठेशिप दूसरा इसका पॉइंट पहला दोजा चोदा दूसरा छे साल परोसी देश य के ऐसी बेसी बेसरा जिसको ये दिया गया नागर्ता दी गई एनी परसन वाइलेट्स कंडिशनल हैै है ऐसे नहीं हमारी दरह है व्उआलेट्स दिस कोई भी पंजीगरण को रहत गँरगा व्उलेट्स लोग इं निस सिनेरियो से किसी भी परिद्रश्य में किसी भी पॉइंट ऑव यू से कुछ में लिख देना एनी पॉइंट ऑव यू इन एनी सिनेरियो तो क्या होगा रिजर देखिए आप इसकी कर्णिशन चल रही है इस रेजिस्ट्रेशन विल भी कैंसर्ड यह इसका पॉर्ट इस जो भी किया है इस रेजिस्ट्रेशन इस रेजिस्ट्रेशन उसका रेजिस्ट्रेशन पंजी करा जो सी एक लिए किया गया नागरिक्ता पाने और नागरिक्ता खोरी के यह पॉइंट सभी याद रखने हैं कि नागरिक्ता पाही कैसे भारत में पैदा होनी के अलावा माबा पैदा हुए हम पैदा हुए दादा जी पैदा हुए तब तो कोई प्रॉब्लम भी दी और सा रिलिस्टेशन उसके अलावा कोई आया च्छे साल से रह रहा है वगर तीन पर उसी देशों से बड़ा जरूरी है पहला काम और दूसरा काम है दो जार चोदा तक वो आ गया तो उसे के आने से जो benefit हुआ है वो देखिया आप शर्णार की बारबाद रोजरो torture नहीं होगे क्या कह रहें ये the refuses will not have to be नहीं करना पड़ेगा किसके द्वारा हमें पता नहीं है the refugees will have not to be faced the refugees will have not to be faced will have not to be faced क्या सामने नहीं करना पड़ेगा वो देखिया आप महेद बाव उर्मान सिक्पीडा किसे लेगे तो यार faced discrimination क्या करें अब दीचे हो तो लिया हूँ डिस्क्रिब्नेशार एंड डिस्क्रिब्नेशार एंड मेंटल टॉर्चर मेंटल टॉर्चर का एक और वर करना excreation मान सिक्पीडा नहीं वहीं लिखना ले गया और उस एक्स्क्रिब्नेशन यहां पर मेंटल टॉर्चर भी कर सकते हैं आप क्या दिक करना पड़ेगा रेफ्यूजिज को आपके भेद् भाग और मांसिक मेडा का सामना नहीं करना पड़ेगा एस्वी में हैं will have not to be faced इसके द्वारा नहीं करना पड़ेगा वे गरीमा के साथ अपना जीवां जीएगे ठीक है एक और उनका बेनेफिट दे विल लीड लाइफ वो गरीमा के साथ अपना जीवां जीएगे दे विल लीड लाइफ विद गलोरी glory का मतलब गरीमा अपनी पूर इज़द glory भी कह सकते हैं और आपको वापर मान मरियाद याद आ जाए तो आप dignity and decorum भी कर सकते हैं दो वर्णे आपके पास इस परिपेक्ष में वो भी applicable है ये भी applicable है इस CEA से जो फाइदा हुआ है refugees को discrimination और discrimination और इमान सिक्पेडा का साबना नहीं करना पड़ेगा और वे एक संबाद जनक जियेंगे CEA के साहे में आप तो दो प्रॉब्लम्स हो गई तीनों देशों के रहने वाले अवैद नागरिक को अधिकारों से मंचितनी किया जाएगा हालां कि वो अवैद है लेकित उनको जो है legal बना दिया गया इस कानूर से यह थे तो पहले तो अवैद ही थे प्रॉब्लम भी यह थी और यही तो कूधा था और मुद्धा क्या था था इलिस्टो ड्वैलर ऑफ इलिस्टो ड्यलर इवाले हैं और थी काट्रीज तीर दिशों के जो अवैद रहने वाले थे इलिस्टो ड्यलर थे जो आपके अवैक थे of the of three countries three countries जो भी three countries से आए जो अवैक थे उनको CA के दाइरे में लिया फिर उनका क्या benefit हुआ अधिकारों से वंचित नहीं किये जाएगे cannot be passive में आ गया cannot be वंचित करने बहुत ही अच्छा वरने deprived इसको important कर लेना इसके साथ proposition हमेशा ओफ आएगा deprived ओफ ये अपने constitution में भी है सब देंगे है three countries illicit dwellers of three countries cannot be deprived of their rights उनके अधिकारों से वंचित नहीं किया जाएगा ये हम impact बता रहे हैं CAA 2020 का Citizen Amendment Act 2020 का positive impact क्या आया कि जो आपके गयर कानूनी जो थे कानून रूप दे दिया हमेशा के लिए ज़जड़ी घतम कर दिया ये कौन illicit है कौन legal है कौन refugee है किसको अधिगार मिलेगी और किसको नहीं मिलेगी इसका जो impact आया उसी में चल दे है भारत को वैश्वी किस तर पर प्रतिश्टा मिलेगी ये बात सही है India will get prestige India को prestige मिलेगी India will get prestige पूरे विश्वी लेबल पर यू लेगी इस से मिलेगी और क्रोकेशन 37 जे मिली है India will get prestige at global level बहुत वैश्वी किस तर पर पूरे आपके international is the global level ग्लोबल लेवल पे इंडिया को प्रेस्टेज मिलेगी सी ए ए इंपोस होने से इंडिया एक प्रतिस्टा के दाइरे में आएगा इंपक्ट आ रहा है इसका फिर बेना कानूनी आधार कि किसी व्यक्ति को नागरिकता से मचित्ति किया जाएगा हां उस्ते कुछ ऐसा कर दिया तो रच्टेशन कैंजिल होना ही होना है नो one can devoted of फिर आप एसी में हैं no one कोई भी कोई भी person जिसको दे दी गई है no one can be no one can be devoted of devoted भी मचित करना उसी का भाई है preposition of लेगा preposition of लेगा devoted of no one can be devoted of citizenship ना गरिकता से उसको ऐसे मजबिवन ना तो दी जाएगी ना जो है वापस ली जाएगी citizenship no one can be devoted of deprived of deprived of devoted of citizenship without without robust legal ground बिना किसी सशक्त मजबूती आधार के without any किसी भी इसका wolबसकी ने जाएं ए ले लिप ने without अगर गोबेंगे ज़रूर one chopsticks करने का मतलब होता है चील लेडा वच्जित करने का मतलब होता है किसी से कोई चीत छील लेना डिप्राइब कर देना अब का डी हो गया डी हो गया और भी हो गया D for deprive, वंचित करना, D for devoid, वंचित करना थातों सही लेके छिल लिया और B for bereft, वंचित करना और तीनों के साथ एक grammatical point बहुत अच्छा है, इन तीनों के साथ proposition of आएगा, लोग इसका use तो कर जाते हैं, जैसे मैं आपको वक्त देता हूं तो इनुमार जो answer आता, use तो कर जाते इसका standard grammatical power है, कि ये proposition of लेगा, आपका deprive of, devoid of और bereft of, जब भी आप कोई बात करते हैं, जिस पे कुछ छीना गया, जब इनारी सिस्टम छीना गया, तो आपका इतीनों वर्ड को लेना पड़ेगा, deprive, devoid of, bereft proposition of के साथ, अब सबुदाय को नागरी रांबर कानूनी रू इस अल्प संक्यक, minority, community, अल्प संक्यक संबुदाय है, has been defined legally, बिल्कुल लीगली, ये इसका plus point सल रहा है, has been defined, has been defined legally, has been defined legally, कानूनी रूप से अल्प संक्यक संबुदाय को परिभाशित कर दिया गया है, पैसे में आप, पैसे और एक्टिव का लिखते बग ध्यान रखें, has been defined, अपने वीवेक अधिकार का प्रियोग करके, फिर करके आगया, having को बुलाईए आग, अपने वीवेक अधिकार का प्रियोग करके, having, कोई भी अधिकार, कोई भी आपका अधिकार हमेशा exercise होता है, यूज दी होता है, आपको बता दू, having exercise, अधिकार कभी यूज दी होता है इप्रेटन डल लेना having exercise क्या exercise on discretion अपना विवे का अधिकार कि अपने विवे का अधिकार का प्रियोग करके discretion पावर होती है करे तो करें करें को पावर ली है उसका discretion है क्प्लेट having exercise on discretion अपने विवे का अधिकार का प्रियोग करके ता गौर्मेंट ओफ इडिया कैन अब्रोगे टरजिशन वो कर सकती है विवे का दिकार का उस पर बाउंडेड नहीं है कि आप ऐसा करने के लिए या नहीं करने के लिए बाउंडेड है ता गौर्मेंट ओफ इडिया भारत सरकार क्या कर सकती है कैन भी यूज कर सकते हो कैन और में में कोई साए कैन क्या करवा सकते हो आप कैन अब्रोगेट अब्रोगेट या नि रद करना अब्रोगेट या जो भी दिया था वापस ले सकती हो abrogate क्या abrogate कर सकती है वो registration of registration of OCI Card Deb volt OCI का full form देखना है abrogate registration of ये जो citizenship का है registration of OCI Card Holder OCI Card Holder का मतलब जिसको नागरिकता होल्डर OCI Card Holder OCI Card Holder info जिसको इसके अदरगर्थ आपकी मान्यता मिली थी, उसका रडिश्येशन भारत सरकार अपना विविकादिकार प्रियोग करके किसी भी समय करणिश्टल लिया था, वो इसको अप्रोगेट कर सकती है, वो रद कर सकती है, पूरा का पूरा पावर, गोर्मेट और फिविडिया यहाँ पर कोई भी, नो वन कैन, फ्लाउट, वोइलेट आपने यूज कर लिया, फ्लाउट, एनी रूल एन रेगुलेशन, फ्लाउट, उलंगर करना, आपका वोइलेट करना, तीदु यहाँ पर लिखोगे, तीदु यहाँ पर काम आ रहे हैं, और इन फ्रिज, इन कानून का नहीं, कानून का रूल एन रेगुलेशन, फ्लाउट, वोइलेट, इन फ्रिज और आपका फ्लाउट, जिसका सीदा-सीदा मतलब है, आपका कानून को तोड़ना, कानून का उलंगर करना, वोइलेट यूज कर सकते हैं, आप, आप इंफिज यूज़ कर सकते हैं, आप फ्लाउट यूज़ कर सकते हैं, ब्रेक नहीं आएगा, कि ब्रेक दलो, that is a wrong, कानूर के लिए तोड़ना, कानूर तोड़ने को आपका वी आइफ यूज़ करेंगे, कोई भी सेट वैल नहीं लगाया, तो ट्राफिक रोस हमारा इंफ पाइल लेंगे चलेज़े, तो कोट के प्रोटोकोल का वोलेशन है, इंफिजमेंट है, और फ्लाउटिंग है, आनन फानन में किसी को नागिकता नी दी जा सकती, ऐसा री से रेजिब किसी को भी दे दी, उसका पूरा एक बाकायदा सिस्टम होता है, सिटीजन शिप बी, इन हरी सकेरी, जल्द वाजी में आनन फानन में किसी को भी नागिकता नहीं दी जा सकती, आनन फानन दूसरे बार आरा है हमारे पास, इस पीडली हरी स्केरी नी कर सकते आप, जिजन शेप कैननोड़ बी agree इमानीर हरीस के रियानन फानन में आप सिटेजिशिप नहीं दे सकते तो the applicant will be scrutinized thoroughly जो भी आपका applicant है आवे दख है उसकी पूर्डूप से जाच की जाएगी ऐसे रही किसा आए और सिटेजिशिप ले गया the applicant जो भी आवे दख है जो भी applicant है आवे दख है उसकी क्या की जाएगी थरोली उसके scrutiny होगी उसके पूर्डूप की the applicant can be scrutinized आप पैसी में हैं ध्यार रखना scrutinized scrutinized अच्छी तरीके से थरोली कि भाई साथ 6 साल से हूँ आपने यहां पर किसी जी शादी की है आप किस परपस से आयो ऐसे तो नेपाली रो जाते हैं या हमारे हर कोई citizenship फो भी ले ले लेगा applicant can be scrutinized thoroughly applicant की थरोली जाच की जा सकती है और will be में करो तो will be कर की जाएगी will be scrutinized thoroughly उसकी अच्छे से जाच की जाएगी और every citizen will have to fill the will to garner citizenship हर नागरिक को जो अपने आपको नागरिक कहता है उसे शरते पूरी करनी पड़ेगी every citizen हर नागरिक को will have to एक फ्रेज आ रही है फरस्ट टाइम फ्रेज काम में लिए तो will have to ऐसे से में कम ही आती है फ्रेज काम में क्योंकि consistency होते हैं will have to fill the bill, fill the bill का मतलब होता है शर्ते पूरी करना, fill the bill, शर्ते पूरी करना, full bill condition भी कर सकते हो, कोई दिक करते ही है every citizen will have to fill the bill, every citizen will have to fill the bill, उसे शर्ते पूरी करनी पड़ेगी to garner citizenship, नागरिक ताप्ताप्त करनी के लिए to garner citizenship, नागरिक ताप्त करनी के लिए हर इसार को एक scrutiny process से गुजरना पड़ेगा, यह दि वो scrutiny में अपनी fill the bill कर देता है तो very possible उसे नागरिक बिल सकती है, लेकिन यह रूल को तोर देगा, तो भारत सरकार description power को यूज़ करके उसकी नागरिक ता किसी भी समय एंसे कर सकती है, उसे कोई question नहीं करेगा, फिर क्या हुआ, justified justice has been administered with astered state नाए संगत नाए, यह में अच्छा वर नहीं, इसको भी आप याद रखोंगे, बोलने में वह अच्छा लगता है, justified justice नाए संगत नाए, पारदर्शी नाए, ससक्त नाए, कोई भी जो भी अच्छा वर लगे आपको, justified justice, क्या हुआ, has been administered, वो कर दिया गया है, has been, यह हमेशा administered होता है, has been administered, had been administered, किसके साथ, पूर्वी जो अपने, वो है, वहाँ पर ही problem जादा है, with eastern state, with eastern state, पूर्वी राज्यों के साथ, यह नागरिक्ता के कारण, इस citizenship amendment के कारण, एक नाए, संगत नाए, कर दिया गया है, eastern state के साथ, क्योंकि वहाँ पर यह problem थोड़ी सी loop larger थी, खतरनाग थी, अपने रास्तान के यहाँ, यहाँ पर तो इती प्रॉब्लम भी रही है, कर दिया गया था, the optimistic law has been imposed in the whole India simultaneously, और यह आशावादी कानूर, this optimistic law, this optimistic, this optimistic, यारी hopeful भी कर सकते हो, optimistic का अशावादी, दिमाग से slip हो जाए, तो word दो जो उड़ना है, क्योंकि अच्छा लगता है, आशावादी है, this optimistic, या ओफल लो, had been, कर दिया गया था, had been imposed, had been imposed, in the whole of India, पूरे भारत में, या होल के बाद ओफ आएगा, whole India नहीं आता है, all लगाओगे तो नहीं आएगा, whole of India, कैसे एक साथ, ऐसा नहीं टुग्रों भी किया हो, simultaneously, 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 एक साथ, CAA Amendment Act, 2000, काफी शर्टों को imposed करते हुए, anti-India में लागू कर दिया गया था, anti-India में, imposed कर दिया गया था, कुछ अच्छी कंडिशन के दोरान, कुछ अच्छी कंडिशन के लेते हुए, यह दिन का violation हुआ, तो citizen cancel की जा सकती है, भारत सरकार के discretion के अंतर कर, फिर क्या हुआ, एक कहणी ओर, और आकरे में तो बढ़ाई कड़ी पड़ेगी अभी, इस परिग्राफ में, आज के परिग्राफ में, यह कारण सुरज की केरणों के समान है, this law is the race of sun, मिल्कु चलिख सही बात है, कहीं लगा दो, इसमें यो लगाँगे आप, this law is akin to, कभी सुरज, कभी चद्रोतारा, कभी ये तारा, कभी वो तारा, this law is akin to the race of the sun, सूरज की केड़ों के समान है raise of the sun किसी भी कानून के लिए लगा दो जब इतीन अपड़ने लिखेते वहा लगा दो UCC में लगा दो कुछ स्टर्डर परिग्राफ तो याद रखना जैसे पैंद रुखने लगे न और इस्टर्डर परिग्राफ को यूज कर लेना ये कानून सूरज की केड़ों के समान है विच एनलाइट दा इंटार कंट्री एंटार लिए विच एनलाइट देखो कैसे लिखा आपने विच जो प्रकाशित करेगा विच विल कर दो विच विल एनलाइट एनलाइट का मतलब होता है प्रकाश मान कर देना ऐसे वर्ब काम करना लाइट वर्ब नहीं है विच विल एनलाइट विच विल एनलाइट दा एंटार कंट्री एंटार लिए एंटार कंट्री दा एंटार लिए एंटायर हमारा एक्जेक्टिव है एंटायर कंट्री लिगने का प्रेजेंटेशन देखो एंटायर हमारा एक्जेक्टिव है और एंटायर ली हमारा एनवर्व है पूरे देश में एक साथ एंटायर ली एंटायर ली पूरे देश में कप्लीर देश में पूरे देश में समान रूप से एकसाथ से एंटायरली यह जो है पूरा प्रकाशित करेगा एकसाथ क्या आप ते उस संग की उपमादी है सर पूरे देश में एकसाथ आता है तो यह कानूर भी पूरे देश को एकसाथ अच्छा देत करेगा फिर क्या हुआ फिर भारती सविदार की बूल- करता है उसको हर्ट नहीं करता है ये भी आपको लिजना दाद करना और ल эфф करता लंगर करता है हर्ट गहराय कर लिए हर्ट करता है हर्ट और भॉल-एट थैस अफर दाफिन, अधिकार उसकी जो आत्मा है फंडामेंटल जो भी उसकी फिलिंग्स है जो भी जजबात है जो भी उसकी भावना है उस सब में आगए बूल-ूत अधिकारों भी होती हो ज़्यादा तो fundamental feelings of the constitution भारत सभीधान के किसी भी fundamental feeling का ये जो CAA 2000 गुदिस है ये किसी भी रूप से ना तो हर्ट करता है ये UCC भी लिखाता पड़ने feelings of the constitution वो तो उसमा आप तो लेके जाएंगे कोई गुरे सा मेरी धार्विग भावना हर्ट तो नहीं हो रही वाई constitution सभीधान के किसी भी fundamental feeling को ये कानूर ना तो आहत करता है ना उलंगण करता है प्योर हिंदी का वाई ना तो आहत करता है ना उलंगण करता है ऐसा नहीं violation करता है violation अलग हो या हर्ट अलग हो गया violation दुखा कि साभी दर से दर्मदा तो वोईलेशन हो गया और वापर किसी को गाली पकर अपना आ गए तो हर्ट करके भी आ गए ये हर्ट और वोईलेशन में थोड़ा सा minor difference और फिर आप से क्या कहता है ये कहना गलत नहीं होगा या दिनेम किसी की धार्मी वाउना को भी आहत करेगा ये कहना भी गलत है तो this is wrong it will wrong to say ये कहना भी गलत है कि कोई भी हर्ट होगा it will wrong to say. ये कहना भी गलत है क्या गलत होगा ये कहना भी गलत होगा that this act will this act will यह act this act will यह act क्या करेगा यह करना भी this will act this act will यहापर करो कटगरे में खड़ा करेगा याने कोश्न मार करेगा इसा भी नहीं आहत उपर लिख लिए दीचे थोड़ा दा चैस कर देते हैं this act will put anybody's किसी का भी anybody's क्या है anybody's religion, religious feelings धार्विक भावना, रिलीजियस पिलिंग्स, जो भी धार्विक भावना हैं, रिलीजियस पिलिंग्स, उनको कटकरे में खड़ा कर देगा, कोश्न मार्क कर देगा, आहत कर देगा, मजा खुड़ाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, इंट्टू डॉग ये कहना भी बिल्कुल गलत है ना भारतिये सविदान की बूलवाना को आहत करेगा ना किसी की फिलिंग्स वाद करेगा ना रिलीजन को आहत करेगा CAA 2019 कुछ नहीं कर रहा है सभी नागरिकों को एक shadow में ला रहा है एक परचाई में ला रहा है ताकि refugee की problem आपके अवैद लोगों की problem illicit नागरिकों की problem सारी problem को wipe out करने के लिए जो ब्रमास तरह रहा है उसका नाम क्या है CAA 2019 क्लियर राते के एक दाम एक पार्ट और फिट नहीं अकल ऐसे इसके साथ क्लियर राशो क्लियर चल रहा है बिल्कुल